ट्रिपल आई स्किल्स ट्रेनिंग से स्कूली छात्रों की इमेज बिल्डिंग कार्यक्रम। आई एक कक्षा छह से आठ के छात्रों के लिए इंटेलिजेंट बनाने के लिए कंप्यूटर हॉबी क्लासेस। आई दो कक्षा नौ से दस के छात्रों के लिए मैथ लैब एक्टिविटीज और सिलेबस के प्रॉब्लम्स कंप्यूटर में हल करने की तकनीक। आई तीन कक्षा ग्यारह से बारह के छात्रों के लिए टेक्निकल स्किल्स सीखकर नौकरी के साथ हायर स्टडीज जारी रखना। टेक्निकल स्किल्स के अंतर्गत land surveyor, D O mechanics, math lab tutor, CAD operator, interior decorator और लैंडस्केप प्लानर आदि कौशल सिखाया जाता है, जिससे छात्र वर्क फ्रॉम होम ऑप्शन के साथ कमाई कर सकते हैं। ट्रिपल आई स्किल्स ट्रेनिंग की विशेषताएं। एक, ट्रेनिंग सत्र मात्र छह महीने। ट्रेनिंग के बाद छात्रों को प्रमाण पत्र दिया जाएगा जो एच आर डी मिनिस्ट्री के I P R division में रजिस्टर्ड है। दो, प्रशिक्षण के बाद छात्रों को जी मेट फाउंडेशन कार्यालय में नौकरी भर्ती का अवसर मिलेगा और वे स्वयं का व्यवसाय भी कर सकते हैं। तीन, ट्रेनिंग क्लासेस केवल शनिवार और इतवार को ही होती हैं। स्मार्ट ज्योमेट्री के उपयोग से किन्हीं दो भुजाओं के बीच का कोण का मान ज्ञात करने के लिए एक एल्गोरिथम डेवलप किया है। यह नया कॉन्सेप्ट है जिसे 2008 में जीमैट फाउंडेशन द्वारा आईपीआर के अंतर्गत पंजीकृत किया है। Unit slope graph notebook school के छात्रों के लिए तैयार की गई है। ग्राफ लाइनें स्क्रीन पर दिखाई है। रेखाएं ए इज इक्वल टू तीन, चार आदि दस के मान तक ड्रा की गई है। किसी फिगर में दो भुजाओं के बीच के कोण को यूनिट स्लोप ग्राफ नोटबुक की सहायता से ज्ञात करने की विधि यहाँ एक्सप्लेन की गई है। Unit slope line graph notebook का उपयोग यहाँ उल्लेखित प्रॉब्लम को हल करने के लिए एक्सप्लेन किया है। स्क्रीन पर चित्र में ऑब्जेक्ट्स ओ ए, ओ बी और ओ सी की दूरी के साथ बिंदुओं से रेखा चित्र दिखाया है। त्रिभुज ए ओ बी को पूरा करने के लिए कोण ए ओ बी का मान आवश्यक है। Unit slope line graph notebook के उपयोग से आवश्यक कोण ज्ञात करने की विधि एक्सप्लेन करो। प्रॉब्लम का हल। चित्र में दिए ओ ए को ए मानकर हमारे पास ए इज इक्वल टू सत्रह दशमलव दो आठ और बी इज इक्वल टू उनतीस दशमलव छह यूनिट्स है। ए डिवाइडेड बाई बी का अनुपात इज इक्वल टू सत्रह दशमलव दो आठ डिवाइडेड बाई उनतीस दशमलव छह अर्थात एक इस टू एक दशमलव सात एक या इज इक्वल टू तीन पाँच दशमलव एक तीन।
इसलिए भुजा ए इज इक्वल टू तीन और बी इज इक्वल टू पाँच दशमलव एक तीन है और कोण की टोपोलॉजी से थीटा ग्रेटर देन नब्बे अंश एवं लेस देन एक सौ पैंतीस अंश है। यूनिट स्लोप ग्राफ नोटबुक के उपयोग की विधि। मान लो भुजा ए इज इक्वल टू तीन और बी इज इक्वल टू पाँच दशमलव एक तीन के बराबर है। इसलिए दिए गए ग्राफ में O A is equal to तीन का चयन किया है। बिंदु ओ से एक रेखा O B is equal to पाँच दशमलव एक तीन खींचे जो बिंदु बी पर एक्स एक्सिस से मिलती है। कोण ए ओ बी को नापे। इसक मान इज इक्वल टू चौबीस अंश है। कोण ए ओ बी के मान नीचे दिए हो सकते हैं। चौबीस अंश एक सौ दस अंश उनहत्तर अंश अथवा छियासठ अंश यदि यह कोण नब्बे अंश से कम है। एक सौ छप्पन अंश एक सौ उनहत्तर अंश एक सौ ग्यारह अंश या एक सौ चौदह अंश यदि यह कोण नब्बे अंश से अधिक है। टोपोलॉजी का मिलान करने से कोण की ट्रू वैल्यू 114 अंश ज्ञात हुई। प्रदेश के जल संकट को दूर करने के लिए राष्ट्रीय महत्व की परियोजना जैसे Jal Jeevan mission Chhattisgarh model GMAT foundation द्वारा प्रस्तावित है। इस परियोजना में समुद्री जल को नदी के उद्गम स्थल पर पाइप और पंप की सहायता से पहुंचाना होगा। मार्ग में उचित स्थान पर जलझील का निर्माण किया जाएगा। श्री राहुल जी से अनुरोध है कि वे छत्तीसगढ़ राज्य को खुशहाल बनाने और करोड़ों लोगों को रोजगार देने वाली प्रस्तावित योजना को प्रदेश में लागू करवाएं जिससे लोगों को रोजगार मिल सके। कृपया वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। जल जीवन मिशन को सफल बनाने के लिए आवश्यक है कि निकटतम समुद्र तट से पानी को लिफ्ट करके सूखाग्रस्त स्थानों में समुद्र पानी की झील निर्माण करते हुए नदी के उद्गम स्थल में भेज दिया जाए। चित्र में सी वाटर रिसाइकलिंग को दिखाया है। ईश्वर ने हमें आधा जल चक्र दिया है और पाइपलाइन नेटवर्क से पानी को नदी के उद्गम स्थल तक पंप की सहायता से पहुंचाकर जल चक्र को पूरा किया जा सकता है। रास्ते में उपयुक्त ऊंचाई पर विशाल समुद्री जल झील का निर्माण करके संग्रहित पानी से नमक निकालने के संयंत्र लगाए जाएंगे। नमक मुक्त पानी को राज्य में बहने वाली नदियों में छोड़ा जाएगा। इससे नदी और जमीन के जलस्तर में किसी भी मौसम में कमी नहीं होगी। यह सोचने का विषय है कि करोड़ों लोगों को रोजगार देने वाली इस सोशल इंजीनियरिंग परियोजना को छत्तीसगढ़ सरकार ने अभी तक क्यों नहीं लागू किया है। Shagun smart geometry exercise notebook की विशेषता। ज्योमेट्री के किसी फिगर में दो भुजाओं के बीच के कोण का मान ज्ञात करने के लिए Shagun smart geometry exercise notebook design की गई है।
इसके उपयोग से स्कूली छात्रों का इंटेलिजेंस लेवल बढ़ता है। 2008 में ज्योमेट्री के नए कॉन्सेप्ट की खोज हुई, जिसके अनुसार अब किसी त्रिभुज की रचना में मात्र दो एलिमेंट ही आवश्यक है। पूर्व धारणा के अनुसार किसी त्रिभुज की रचना कम से कम तीन एलिमेंट आवश्यक थे। नए एल्गोरिथम के उपयोग को समझने और अभ्यास के लिए यह वर्कबुक तैयार की गई है। जी मेट फाउंडेशन ने इस आईपीआर का पंजीकरण करवाया है। युवा प्रगतिशील उद्यमियों से आवेदन आमंत्रित है, जो देश के किसी भी भाग से नए प्रोडक्ट की मार्केटिंग में भागीदार बनने को इच्छुक है। साझेदारी शुल्क निम्नानुसार है। आपको भागीदारी के लिए निम्नलिखित फी लगेंगी, एक के बराबर एक हजार रुपये। पोजीशन एक पच्चीस के, पोजीशन दो बीस के, पोजीशन तीन पंद्रह के, पोजीशन चार दस के। धन्यवाद। संपर्क करें जीएमएट फाउंडेशन। फोन नौ सात पाँच पाँच शून्य तीन नौ छः शून्य पाँच, व्हाट्सएप पर नौ तीन चार शून्य दो सात शून्य आठ नौ। किसी भी ग्रेजुएट को पाँच हजार रुपये के मासिक वेतन पर Bharat jodo jobs network में Management Trainee की पोस्ट पर नियुक्त किया जाता है। शुरुआत में जॉब वर्क को लेकर पाँच दिन की ट्रेनिंग दी जाती है। प्रशिक्षण के बाद उम्मीदवार को स्क्रीन पर दिखाए गए विशिष्ट लक्ष्यों के लिए पंद्रह हजार रुपये के मासिक वेतन दिया जाता है।